हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम UPTET पेपर टू के लिए मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। ये जो क्वेश्चन है यूपीटेट में पूछे जा चुके हैं, तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें बोला गया है यदि 64 का स्क्वायर माइनस 36 का स्क्वायर इक्वल दे रखा है 20 जेड के, तो हमें z का मान बताना है क्या होगा। ठीक है, तो हमें जो दे रखा है पहले वो लिख लेते हैं 64 का स्क्वायर माइनस 36 का होल स्क्वायर, ये दे रखा है ट्वेंटी जेड। ठीक है, तो हमें z की वैल्यू बतानी है, तो यहाँ पर हम एक आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे जो होती है A square minus B square equal किसके होती है, ए प्लस बी और ए माइनस बी के। ठीक है, तो यहाँ पर ये आइडेंटिटी अप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा sixty four plus thirty six into sixty four minus thirty six equal to twenty Z हो जाएगा। ठीक है, इन दोनों को ऐड किया तो ये हमारा हंड्रेड हो जाएगा, इंटू सिक्सटी फोर में से थर्टी सिक्स माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, चौदह में से छः गए आठ, पाँच में से तीन गए दो। ठीक है, इक्वल टू ट्वेंटी जेड। अब हमें z की वैल्यू निकालनी है तो ये ट्वेंटी जो है इसके डिवाइड में आ जाएगा, तो hundred into twenty eight divided by ये हो जाएगा हमारा कितना ट्वेंटी, तो बीस से इसे काटा तो ये पाँच हो जाएगा। ठीक है, अट्ठाईस को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा वन फोर्टी। तो z की वैल्यू हो गई हमारी एक सौ चालीस, ऑप्शन नंबर तीसरा। अगला क्वेश्चन है, ये भी बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, तो इसमें भी हम सेम आइडेंटिटी अप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पर है फोर्टी टू का होल स्क्वायर माइनस थर्टी एट का होल स्क्वायर इक्वल टू दे रखा है फोर के के। ठीक है, तो क्या होगा forty two minus thirty eight into forty two plus thirty eight equal to four K. अब फोर्टी टू में से थर्टी एट माइनस करेंगे तो हमारे पास फोर बचेगा, into forty two plus thirty eight, ये हमारा एट्टी हो जाएगा इक्वल टू फोर के। तो के की वैल्यू हमारी आ गई four into eighty divided by four, four से फोर, तो के की वैल्यू हो गई हमारी एट्टी। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है ए प्लस बी अपॉन में सी इक्वल है बी प्लस सी अपॉन में ए इक्वल है सी प्लस ए अपॉन में बी इक्वल टू के। तो हमें के की वैल्यू बतानी क्या होगी। ठीक है, तो ए प्लस बी अपॉन में सी जो है वो इक्वल टू के है। इसको अगर मैं थोड़ा सा क्रॉस मल्टीप्लाई करूँ तो हमारे पास आएगा A plus B equal to C K आ जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से सेकंड वाला बी प्लस सी अपॉन में ए, इसको के के इक्वल रख लेते हैं, तो B plus C upon में ए इक्वल टू के। तो यहाँ पर भी अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूँ तो b plus c equal to a k आ गया। ये फर्स्ट इक्वेशन है, ये सेकंड इक्वेशन है, ठीक है। इसी तरीके से हम थर्ड वाली इक्वेशन भी निकाल सकते हैं। C plus ए अपॉन में b equal to के है, क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो c plus a equal to b k आ गया। ये तीसरी इक्वेशन हो गई। अब क्या करेंगे, इन तीनों को हम ऐड कर देते हैं। तो तीनों को ऐड करेंगे तो देखिए लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड से ऐड करना पड़ेगा, तो यहाँ पर हो जाएगा a plus b plus b plus c plus c plus a equal to c k plus a k plus b k. अब यहाँ पर दो बार ए है, दो बार बी है और दो बार सी है, तो इसको हम क्या करेंगे, two a plus b plus c हो जाएगा। और राइट हैंड साइड में हमारे पास के कॉमन है यहाँ पर, ठीक है, तो के कॉमन ले लेंगे तो यहाँ भी आएगा a plus b plus c, ठीक है। तो के की वैल्यू आ जाएगी हमारी two a plus b plus c divided by a plus b plus c, तो ये पूरा कैंसिल हो जाएगा, तो के की वैल्यू कितनी हो गई, टू हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला है, यदि a upon में थ्री इक्वल है b upon में फोर इक्वल है c upon में सेवन, तो हमें बताना है कि a plus b plus c upon में c इसका मान क्या होगा। तो हम क्या करेंगे, इन तीनों के इक्वल में हम के, के को रख लेते हैं क्योंकि तीनों इक्वल है। तो a upon में थ्री इक्वल टू अगर k रखूँगा तो मेरे पास a की वैल्यू आ जाएगी थ्री के, ठीक है। इसी तरीके से b upon में फोर के इक्वल में k रखेंगे तो b की वैल्यू आ जाएगी फोर के। इसी तरीके से c upon में सेवन के इक्वल में k रखेंगे तो k की वैल्यू आ जाएगी, c की वैल्यू आ जाएगी सेवन के, ठीक है। A B और c की वैल्यू हमें पता लग गई, हमें वैल्यू निकालनी है a plus b plus c upon c की। तो यहाँ a की वैल्यू हम रख देंगे थ्री के, b की वैल्यू फोर के, c की वैल्यू सेवन के। डिवाइड में क्या है हमारे पास, c है तो सेवन के हो जाएगा। अब ऊपर अगर ऐड करेंगे तो हमारे पास ये आएगा फोर्टीन के, नीचे है सेवन के, के से के कैंसिल, सेवन से कैंसिल किया तो ये हो जाएगा टू। तो इस पूरे को सॉल्व करके आंसर आ रहा है टू, ऑप्शन नंबर सेकंड। अगला क्वेश्चन है, यदि x upon में y equal है थ्री अपॉन फोर तो हमें two x plus three y तथा three y minus two x के अनुपात को बताना है कि क्या होगा, ठीक है। तो हमें दे रखा है x upon में y equal to three अपॉन में फोर, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूँ तो मेरे पास आएगा three y equal to four x, मतलब कि थ्री वाई की जगह मैं फोर एक्स पुट कर सकता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम निकाल देते हैं थ्री एक्स, सबसे पहले हम निकालते हैं two x plus three y को। अब यहाँ पर थ्री वाई की जगह मैं फोर एक्स पुट कर सकता हूँ, तो टू एक्स तो सेम रहेगा, ये फोर एक्स हो जाएगा और ये हो जाएगा सिक्स एक्स। तो two x plus three y की वैल्यू हमारे पास ही आ गई। अब निकाल लेते हैं three y minus two x की वैल्यू। तो थ्री वाई की वैल्यू हमारे पास है four x minus two x किया तो ये टू एक्स आ गया। अब हमें करना है क्या, इसका अनुपात निकालना है, ठीक है। तो two x plus three y upon में three y minus two x, तो कैसे निकलेगा, इसकी वैल्यू हमारे पास सिक्स एक्स आ रही है, नीचे वाले की वैल्यू हमारे पास टू एक्स आ रही है, एक्स एक्स कट गया, इसको काटेंगे तो ये आएगा तीन बटे में एक, तो अनुपात हो गया तीन अनुपात एक, ऑप्शन नंबर तीसरा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब इसमें बोला है यदि a बटे में b हमें चार बटे तीन दे रखा है तो इसका मान बताना है हमें क्या होगा, ठीक है। तो a बटे में b जो है वो दे रखा है चार बटे तीन दे रखा है, ये हमें दे रखा है। अब हम इसको कैसे कर सकते हैं, अगर मैं इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करूं तो हमारे पास थ्री ए जो है वो फोर बी के इक्वल आ रहा है, ठीक है, ये इसके इक्वल आ रहा है। हमें वैल्यू निकालनी है six a plus four b upon में six a minus five b की। तो ये जो सिक्स ए है इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ two into three a plus four b और two into three a minus five b. अब मैं थ्री ए की जगह फोर बी पुट कर सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा मेरा two into four b plus four b और नीचे हो जाएगा two into four b minus five b. तो ये कितना हो जाएगा आठ, आठ और चार बारह, बारह बी हो गया और आठ माइनस तीन, तीन माइनस पाँच करेंगे तीन बी हो गया, बी से बी कट गया, इसको काटा तो चार बटे एक, मतलब कि चार इसका आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है हमारे पास, यदि x हमें तीन दे रखा है, y हमें एक दे रखा है और a minus x बटे में b minus Y बराबर तीन है तो a बटे में b का मान बताना है क्या होगा, ठीक है। तो x और y का मान हमें दे रखा है और a minus x बटे b minus Y बराबर तीन है, तो यहाँ पर हम x और y का मान रख देते हैं। तो क्या आ जाएगा हमारे पास, a minus three upon में b minus one equal to three, cross multiply किया तो मेरे पास आ जाएगा a minus three equal to three into b minus one. तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो a minus three रहेगा, थ्री बी माइनस थ्री हो गया, ठीक है। तो हमारे पास आ गया a A minus three B equal to minus three और प्लस थ्री, ये तो कैंसिल हो जाएगा, ज़ीरो हो गया। तो A minus three B equal to zero, so A बराबर आ गया थ्री बी। हमें निकालना है ए बटे बी, तो ए अपॉन बी हो जाएगा हमारा तीन, ऑप्शन नंबर चौथा। तो ये थे मैथ्स के कुछ important question UPTET paper two के लिए। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.